नमस्कार। रीढ़ की हड्डी या स्पाइनल कॉलम में अलग अलग बीमारियां और उनके उपाय, इसके बारे में हमने लास्ट टाइम वीडियो में देखा। काफी सारे शब्द रीढ़ के हड्डी के साथ जुड़े हुए हैं और वो हर एक आदमी को पता है, जैसे कि spondylosis, slipped disc और उसी के साथ और एक शब्द हमेशा यूज किया जाता है, उसको बोलते हैं Sciatica. तो उसके बारे में आज हम थोड़ी जानकारी लेंगे। मैं doctor Rajesh Parasnis, consultant spine surgeon, Sahyadri hospital, इसके बारे में आपको बताना चाहूंगा। Sciatica ये शब्द Sciatic nerve से आया हुआ है। अपने पाँव में सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण जो nerve होती है, नस होती है, उसका नाम होता है Sciatic nerve. तो जो भी दर्द कमर से निकल के पाँव में ये nerve के कोर्स में नीचे तक जाता है, उसको बोला जाता है Sciatica. अगर आप रीढ़ के हड्डी का मॉडल देखेंगे, ये पीछे का हिस्सा है और ये आगे का, हर एक दो मणकों के बीच में ये नसें बाहर आती है और सबसे आखिरी वाली जो तीन या पांच नसें हैं वो मिलके Sciatic nerve बनती है, वो अपने हिप के पीछे से पाँव में जाती है। तो अगर किसी भी कारण से ये नसों पे दबाव आने लगा, नस पे दबाव के कारण नसों पे सूजन आने लगी, तो वो दर्द Sciatic nerve से नीचे तक जाता है। सबसे कॉमन कारण Sciatica का क्या हो सकता है? slipped disc, मतलब कि मणकों के बीच में जो गद्दी होती है कमर में, उसका हिस्सा थोड़ा सा घिसावट के कारण बाहर आके नस पे दबाव आना। ये दबाव के कारण नस में दर्द तो पैदा होता ही है, उसी के साथ झुंझुनाहट, भारीपन या ताकत कम होना, ऐसी बीमारियां भी पेशेंट के साथ नजर आएगी। Sciatica जब पैदा होता है, शुरुआत होती है, तो पेशेंट को चलना मुश्किल होता है। ज्यादातर रुग्ण Sciatica का दर्द बैठते वक्त या चलते समय महसूस करते हैं, सोते समय ये कम होता है। जब हम डॉक्टर ऐसे Sciatica के रुग्ण देखते हैं तो सबसे पहले हमको तय करना पड़ता है कि कारण क्या है। कई बार दूसरी किसी बीमारी से भी Sciatica जैसा दर्द पैदा हो सकता है। तो हम जब रुग्ण की पूरी तरह जांच करते हैं, एग्जामिनेशन करते हैं, तो पहला देखते हैं कि दर्द सिर्फ Sciatic nerve का है कि पूरे पाँव में दूसरे किसी कारण से भी दर्द होता है। जैसे कि हिप जॉइंट से या खूबे से आया हुआ दर्द कभी-कभी Sciatica जैसा महसूस होगा, या सैक्रोइलियक जॉइंट या रीढ़ की हड्डी या कमर की हड्डी के बीच का जॉइंट, उसमें अगर सूजन है तो भी Sciatica जैसा दर्द होगा, या अगर पैर में खून का सप्लाई कम पड़ रहा है, जैसे डायबिटिक पेशेंट है, रूमेटॉइड आर्थराइटिस का पेशेंट है, तो कई बार हमने देखा कि कोरोना के टाइम अगर खून की गुठली जमा हो गई और उसकी वजह से पैरों में खून का सप्लाई कम हो रहा है तो साइटिका जैसा दर्द महसूस हो सकता है। किसी भी निष्णात डॉक्टर को सिर्फ जांच से यह पता चलता है कि साइटिका है कि नहीं, लेकिन उसका पूरी तरह कंफर्मेशन करके पूरी तरह अचूक रोग निदान के लिए हम कुछ जांच करते हैं, जैसे कि कमर का एक्सरे या एमआरआई या सीटी स्कैन। उससे ये पता चलता है कि किस कारण से साइटिका हो रहा है। पैर अगर उठाया रुग्ण को सुला के, अगर पूरा दर्द नीचे तक जा रहा है और उसी के साथ झुनझुनी भारीपन भी हो रहा है तो भी साइटिका का कंफर्मेशन क्लिनिकली होता है। लेकिन एमआरआई ये आज के तारीख में गोल्ड स्टैंडर्ड माना जाता है कि जिसमें ये पूरी तरह दिखता है कि नस पे दबाव है क्या और किस कारण से है। साइटिका स्लिप डिस्क से तो ज्यादातर दिखता ही है, लेकिन कई बार अगर नस पे दबाव किसी और कारण से आ रहा है, जैसे कि इन्फेक्शन है, एब्सिस है और उसकी वजह से नस पे दबाव है, या तो ट्यूमर पैदा हुआ है उसकी वजह से नस पे दबाव है, या किसी इंजुरी के कारण हड्डी का टुकड़ा उस पे प्रेस कर रहा है, इसके कारण से भी साइटिका जैसा दर्द पैदा होता है। तो साइटिका का उपाय क्या है? सबसे पहली चीज अचूक रोग निदान, किस कारण से हो रहा है, नस में प्रेशर कहाँ पे है और कितना प्रेशर है। ज्यादातर रुग्ण 80% रुग्ण साइटिका के बिना सर्जरी के ठीक होते हैं। पूरी तरह रेस्ट, दर्द कम करने की दवाइयां, एंटी इंफ्लेमेटरी मेडिसिन जिसमें नस की सूजन कम हो, और उसी के साथ फिजिकल थेरेपी, इलेक्ट्रिकल या मैनुअल मोडालिटीज से साइटिका का दर्द पूरी तरह ठीक किया जा सकता है। जैसे ही दर्द कम हो, कुछ एक्सरसाइजेस चालू करते हैं जिसमें स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज सबसे पहले आते हैं, इससे भी साइटिका पूरी तरह ठीक हो सकता है। लेकिन अगर साइटिका के साथ पैर में ताकत कम है, नस पे दबाव ज्यादा है, या कोई ऐसी घातक बीमारी है कि जो बढ़ने के कारण आगे जाके कॉम्प्लिकेशन हो, तो ही किसी सर्जरी की जरूरत पड़ सकती है। अगर साइटिका के बारे में आपके दिमाग में कोई भी सवाल आए तो जरूर हमको कांटेक्ट कीजिए। धन्यवाद।